कांग्रेस विधायक और पूर्व मंत्री सुनील केदार के खिलाफ चल रहा nagpur जिला केंद्रीय सहकारी बैंक घोटाले का फैसला फिलहाल कुछ दिन के लिए टाल दिया गया है। 2002 में यह घोटाला सामने आया था, जिसके बाद मामले में मुख्य आरोपी के रूप में विधायक केदार को बनाया गया।
साल 2002 में nagpur district central cooperative bank में एक सौ बावन करोड़ रुपए से ज्यादा का घोटाला उजागर हुआ था। तब केदार बैंक के चेयरमैन थे। वह इस मामले में मुख्य आरोपी भी हैं। 1999 में सुनील केदार nagpur डिस्ट्रिक्ट बैंक के चेयरमैन थे। 2001 और 2 में बैंक फंड से home trade limited Mumbai, Indramani merchants limited और कुछ अन्य कंपनियों से सरकारी प्रतिभूतियां खरीदी गई थी। यह राशि सरकारी अधिनियम के प्रावधानों का उल्लंघन कर निवेश की गई थी। बाद में निजी कंपनी के दिवालिया हो जाने से बैंक में किसानों का पैसा भी डूब गया। केदार और कुछ अन्य लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। इस मामले का फैसला आज आना था, जिसे फिलहाल कुछ दिनों के लिए टाल दिया गया है।
कांग्रेस विधायक और पूर्व मंत्री सुनील केदार के जिला मध्यवर्ती बैंक को लेकर एक घोटाला सामने आया था, जिसका रिजल्ट आज लगने वाला था। इस रिजल्ट को फिलहाल टाल दिया गया है। जानकारी के मुताबिक ये जो घोटाला 2002 में सामने आया था, तब विधायक सुनील केदार जो है इस बैंक के अध्यक्ष थे, जिन जो, जो इस मामले में मुख्य आरोपी भी है। कई सालों तक इस केस का जो है छानबीन चल रही थी, मगर आज जो है इसका रिजल्ट आना अपेक्षित था, मगर फिलहाल इसे टाल दिया गया है। एक गाइडलाइन के मुताबिक 30 तारीख से पहले इसका रिजल्ट आना तय है, मगर जिसका रिजल्ट आज आने वाला था, मगर फिलहाल इसे टाल दिया गया है। अब ये रिजल्ट कब और क्या सामने आता है ये देखना खास होगा। कैमरा पर्सन अजित कुंवर के साथ मैं प्रकाश शुंकलवार, INBCN NEWS, nagpur.